Hello everyone, आज मैं आप सभी के लिए लेकर रही हूँ अर्बी के पत्ते की कड़ी अर्बी के पत्ते की कड़ी बनाने के लिए हम कुछ अर्बी के पत्ते लेंगे इन्हें हम अच्छे से दो कर साफ कर लेंगे सबी पत्तों को दोकर साफ करने के बाद हम इसे बारिक बारिक काट लेंगे अब हाफ कटूरी चने के दाल लेंगे इसे हम राद भर बेगो कर रखेंगे और मॉर्निंग इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे इसी तरह हम कुड़त की दाल लेंगे इसे भी हम रात भर बेगों कर रखेंगे और मॉर्णिंग इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे अब हम कुछ मसाले लेंगे मैंने यहाँ पर धन्या पाउडर लिया है अद्रक के कुछ तुकड़े लिये हैं कुछ कलिया लहसं की हरा मिर्च, जीरा, हल्दी पाउडर और काली मिर्च पाउडर इसका हम फाइन पेस्ट बना लेंगे अब हम अर्भी के पत्ते लेंगे अर्भी के पत्तों में हम चनी की दाल, उड़की दाल और मसाला आड़ करेंगे जो हमने पेस्ट पनाया था चने की दाल का हम इसे आड़ करेंगे, इसे हम हाफ ही यूज़ करेंगे, हाफ हम कड़ी में यूज़ करेंगे इसी तरह हम गोड़क की दाल का पेस्ट इसमें आड़ करेंगे, इसे भी हम आदा ही मिलाएंगे अब हम इसमें मसाले आइट करेंगे इसे भी हमें हाफ ही यूज़ करना है हाफ हम कड़ी में इस करेंगे अब सॉल्ट आइट करेंगे सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिय आइट करें क्योंकि हमें कड़ी में भी सॉल्ट को आइट करना है अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे अब हमें पकोडे बनाने के लिए मैंने यहां पर छोटे-छोटे बॉल्स बना लिए इन बॉल्स को हम फ्लैट करके एक पैंग में गरम तेर लेकर सारी पकोड़ों को फ्राइ करेंगे हम पकोड़ों को बॉल्लन ब्राउन होने तक फ्राइ करेंगे एक साइड से ब्राउन होने पर हमें पकोड़ों को पलटते जाना है इन पकोड़ों को हम सुखा भी खा सकते हैं और कड़ी के साथ मिला कर भी खा सकते हैं अब हमारे पकोड़े तयार हैं हम इसे एक लेक में निकाल लेंगे कड़ी में डाला जाने वाला पकोड़े थोड़े से मोटे होंगे अब हम कड़ी बनाने के लिए एक पैन में तेल लेंगे तेली गरम होने के बाद मेथी किदाने डालेंगे दो मिर्च डालेंगे और कुछ कड़ी पत्ते डालेंगे मैंने यहां पे 10-12 कड़ी पत्ता लिया है अब हमने जो मसाला तयार किया था उसे डाल देंगे कुछ देर बुनने के बाद चना डाल पेस्ट और उड़ा डाल पेस्ट जो हमने बनाया था उसे मिलाकर पतला करेंगे और इस पैन में डाल देंगे अब हम दो ग्लास पाने डालेंगे कुछ देर ढख कर पकाएंगे और एक उबाल आने पर हम सभी पकोड़ों को एक एक करके कढ़ी में डाल देंगे अब हम कढ़ी को तब तक पकाएंगे जब तक कढ़ी थोड़ा थिक ना हो जाए देखे कढ़ी थिक हो गए है मतलब अब ये कढ़ी खाने के लिए तयार है आप सभी इस कढ़ी को जरूर बना कर खाएं या कढ़ी खाने में बहुत ही ला जवाब और स्वादिस्त लगती है और आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भोलें थेंक यू